राजे समन्द के चारबुजा थाना शेत्र में सुबा दो ट्रकों की आमनिस सामने की भीशन भिढ़नत हो गई इस हाथसे में दौनों ही ट्रक चकना चूर हो गए इस हाथसे में एक व्यक्ति की मौत हो गई जबकि दो लोग घायल हो गए से इलाज के लिए अस्पताल पहुंचाया गया महीं चारबुजा थाने के सहाय को अपनी रिक्षक प्रताब सिंग ने बताया कि नैशनल हाइवे नंबर आट पर इस दिर अमरतिया गाउं के पास सुबा दो ट्रक आमने सामने से टकरा गए इसमें एक ट्रक में भरी सबजियां सडक पर विखर गई वहीं हाथसे में एक चालक की मौके पर मौत हो गई उसका शव भी ट्रक में ही फंस कया जबकि दूसरे चालक में सवार खालासी और चालक घायल हो गए बता दें की खबर आसमन से है जहां चार बड़ा दाना शेतर में दो ट्रकों की आज आमने सामने की बिड़न तो गई इस हाथसे में दोनो ही ट्रक चक ना चूर हो गए इस हाथसे में एक रियक्ति की मौके पर ही मौत हो गई और खबर की जादा जौन कारी के लिए हमारे साथ हमारे सायोगी सुनील जैन सीधा हमारे साथ पॉन लाइन पर जोड़ चुके हैं सुनील आज दो ट्रकों की आमने सामने की टक कर रही तो क्या कुछ बड़ा वज़े रही हाथ सहोने की बता दो आकांग सांगे चार बुजा थान अच्छे तरह के अमर्तिया नेशनला हिवा आज पर था जहां पर अज सुबह हैं दो ट्रकों के आमने सामने बिड़न तो गई ती जिसमें दोनों ट्रक आगे से चकना चूर हो गए वही एक ट्रक में सबजिया भी बड़ी हुई थ अरव तरह कि जो चालग था वह अंदर ही फजिया और उसकी मोके पर ही मौत हो गई थी और एक ट्रक चालग और खलाशी जो गया थे वहां ग्रामीर मोक्य पर पहुंच घया और सुचना पर चारबुजा पुलिस मोके पहुंची और क्रेन की साहिता से साज को बहार निकला और चिकिस्टालाई मोर्थी में रखाया है वहीं गाईलों को दोनों को आरके जिल्ला चिकिस्टालाई पहुचाया है जा उनका उप्चाष जारी है अकांग्छा कि अब से क्या कुछ कारेवाई अब आगे की जा रही है हाथसे के बाद करीब देड़ गंटे तक मुक्या आइवे जो था वो भी जाम रहे गया उसके बाद क्रेंट की साहिता दोनों ट्रका को मोके से भी हटाया गया है बता दुख सुवेश जब यहाथसा हुआ उसमें सर्दी का भी ज्यादा देवर था और कोरा भी था इसके चलत चौलक की मौके परी मौत हो गई जबकि दूसरे ट्रक के चौलक और खला सी खायल हो गए